हलो आन वेलकम टू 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 टीवी मैं रौश्णी शिंग्रे आज हम बात करेंगे ब्लॉक्चेन और रेल्वे इंडस्ट्री के बारे में ब्लॉक्चेन एक ऐसी टेक्नालोजी है जो सप्लाई चेन, बांकिंग, हेल्थ केर और दूसरी इंडस्ट्री को बढ़ावा दे रही है ऐसे में अब यह ट्रांस्पोर्टेशन इंडस्ट्री में भी क्रांती लाने के रहा पर है जी हाँ, आज हम बड़े ट्रांस्पोर्ट इंडस्ट्री के बारे में आपको बताने जा रहे है जिसे एक पाइदान उपर ले जाते हुए ब्लॉक्चेन की मदद से अधिक स्मार्ट, डिजिटल और डिसेंट्रलाईज बनाया जा सकेगा हर साल ग्रो हो रही रेल्वे इंडस्ट्री ब्लॉक्चेन टेकनिक का अगला लक्ष है जहां यह अपना जबर्दस्ट प्रभाव से रेल्वे को रेनोवेट करेगी दुनिया फर में मौझूद देशों में से कैनडा, ब्रजील, युनाइटिट स्टेट और चिली को छोड़ कर कई देशों में रेल नेटवर्क अभी भी मैनुवल ओपरेशन्स के कंट्रोल में है मैनुवल ओपरेशन्स को कुछ मर्दवपूर्न कंवेंशनल रेल्वे सॉफटवेर्स के जरीए कंट्रोल किया जाता है हालाकिन सब के बीच चिंता का विशय ये है कि सॉफटवेर पूरी तरह से स्ट्रीम लाइन नहीं होते है यही वज़ा है कि अक्सर ऑपरेशन्स में अनेक्सपेक्टड इश्यूस जैसे अक्सिडेंट्स, टिकेट बुकिंग को ट्रैक करने में दिक्कत का सामना करना पड़ता है SMA चलिए, आज हम रेलवे में मौझूद उन्चिपे हुए मुद्दो के बारे में बात करते हैं, जिनने ब्लॉक्चेन हल करने वाला है सबसे पहले बात करते हैं आखिर क्यू है ब्लॉक्चेन रेलवे इंडस्ट्री के लिए जरुरत मन्द हमेशा होने वाले रोड ट्राफिक से रेलवे ट्राफिक पूरी तरह से अलग होता है रेलवे में इंटरकनेक्टेड नारो रेलवे ट्राक्स होते हैं जो अलग-अलग ट्रेनों को अलग-अलग डेस्टिनेशन के लिए अलग-अलग समय पर एक जगे से दूसरी जगे लेकर जाने का काम करते हैं SMA Main Line Railway System में सक्त सुरक्षा प्रक्रियाओं को लागू करने के लिए अलग-अलग टेक्निकल फ्रेमवर्क्स होते हैं SMA Railway में Blockchain Implementation को Conventional Railway Frameworks द्वारा बनाए गए मौजुदा Safe Blocks को इंशौर करने की ज़रूरत है इन सभी element को मद्दे नजर रखते हुए अब भारत के कर अधिकारी Blockchain टेक्निक की मदद से सिमा शुल्ग कर काटने के रूप में Rail Cargo को स्कान कर रहे हैं ताकि होने वाली अवेत तसकरी को कम किया जा सके Central Board of Indirect Taxes and Customs के चेर्मेन विवेक जोरी का माना है कि केवल करदरों को बढ़ाने या घटाने से अवेत व्यापार पर अंकुष नहीं लगाया जा सकता इसलिए Blockchain टेक्नोलोजी का इस्तमाल करना बेहत ज़रूरी है साथ ही इंडिया का Central Board of Indirect Taxes and Customs Hub Special Economic Zones और Export Oriented Units में Blockchain टक्निक का उपयोग करने पर विचार कर रहा है यह Export और Import Containers को Radio Frequency Identification Tagging के Extensive उपयोग के साथ मिलकर CBIC को सभी टोल प्लाजा सहीद कारगो को end-to-end track करने में भी मदद करेगा दूसरी बात Railway Network में क्या है Blockchain की जिम्मेदारी Railway Network में Blockchain की Top Most Responsibilities है ऐसे में Blockchain को Security Level को सुनिश्चित करने से लेकर लोगों की जान को Accident से बचाने के लिए Decentralized Autonomous Decision Making System के साथ Smart Contracts की जरूरत है अब देखते हैं Railway में कैसी को सकती है Blockchain की भुमिका Reward Points अगर Railway Network में Blockchain को लागु किया जाता है तो यात्री हर बार टिकेट खरीदने पर Reward Points जमा कर सकते हैं इन Reward Points का Redemption कुछ Defined Policies के तहत लिखा जाएगा Claim किये गए Reward Points का इस्तमाल Train यात्रा के बाद Cap जैसी दुसरी सिवाएं हासिल करने के लिए किया जा सकता है Blockchain Railway के सिस्टम के अंदर जादा Data Transparency लाता है जिसकी मदद से यात्रीयों की identities को Manage करना आसान हो जाएगा क्योंकि Blockchain के साथ सब कुछ Online दर्ज होगा जिस वज़े से यात्रीयों को यात्रा करने के दौरान कोई ID Proof साथ लेकर चलने की जरूरत नहीं पड़ेगी Maintenance चुकि हर train हजारों technical और electrical पार्ट से जुड़ी होती है इसलिए सुरक्षाई यात्रा के लिए trains का रखरकाव बहुत जरूरी होता है ऐसे में किसी भी तरह की खराबी को पकड़ना कई बार मुश्किल हो जाता है लेकिन IoT Connect Sensor और Devices के साथ Blockchain Modern Maintenance को बढ़ावा देगा क्योंकि train का हर एक पार्ट Blockchain के तहत रजिस्टर होगा Automated Billing Blockchain के साथ railway के infrastructure rights का allocation और payments तूरंत होगा Ticket booking से लेकर सब contract के payment जैसी हर चीजों को एक trusted ledger के जरीए सरल बनाया जाएगा Virtual currency से शुरूवा Blockchain का सफर आज देश से लेकर विदेश में अलग-अलग sectors तक अपना पैर पसाच चुका है यही वज़ा है कि भारत Blockchain और Web3 Developers के लिए hot spot में से एक है भारत या Blockchain Developers की दुनिया भर में मांग है और हम इससे एक बढ़ते train के रूप में देख रहे है आज के लिए बस इतना ही मैं रॉष्णी शिंग्रे आपसे विदा लेती हूँ ऐसी Web3 से जूड़ी अन्य बढ़ी और लेटिस्ट अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे 3.0 TV गय्योच के लिए